Hello friends, this is Shifaliya and once again welcome back to Canada. So UGC ने eligibility criteria सभी के लिए change कर दिया है. But यहाँ पर आपके educational qualification के eligibility criteria में कुछ छीज़े add-on हुई है. Age limit वाला कोई भी criteria यहाँ पर UGC ने change नहीं किया है. So UGC ने June 2024 के forms आचुके हैं, 10th में is the last date, अब आप अप्लाई कर सकते हैं. Application form फिल अपोना start हो चुका है. आप सबसे पहले information bulletin को अच्छे से पढ़ लीजे, go through कर लीजे, फिर ही आप form को apply करिए. यहाँ पर हम यह समझने वाले हैं कि eligibility criteria में क्या कुछ चीज़े बदली हैं या क्या कुछ चीज़े add हुई है. देखें, जो भी पहले आपका eligibility criteria था, उसमें कोई भी trade chart नहीं किया गया है. UGC net का examination basically वही दे सकते हैं, जिन्होंने masters complete कर लिया हूँ. Masters में उनकी 55% होने चाहिए, अगर आप general category से belong करते हैं. अगर आप SC, ST, SC, OBC हैं, PWD हैं, या अगर आप third gender से belong करते हैं, तो ऐसी situation में आपके 50% होने चाहिए, masters में, overall 50%. साथ में वो students जो के appearing में हैं, चाहिए वो first semester में हैं, first year में हैं, या last semester में हैं, वो भी UGC net का form fill up कर सकते हैं, masters में. ये चीज़ पहले भी थी, और ये अभी भी है, इसमें कोई भी changes नहीं है. अपेरिंग वाले students के लिए, जो उनको ध्यान रखना है, वो ये, कि आप अपना दो साल के अंदर में course complete कर लीजे, masters, और 55% आपकी overall बनने चाहिए, अगर आप general category में belong करते हैं, तो. क्योंकि फिर अगर आपका masters हो जाता है और आपका 55% नहीं होता है, तो आपका जो certificate है, वो invalid हो जाएगा, क्योंकि फिर आप इनका जो basic minimum percentage वाला criteria आप fulfill नहीं करेंगे. तो ऐसी situation में आपको 55% mandatory है होना, इसमें कोई change नहीं किया गया, ये पहले से था same to same as it is. Age limit भी same to same जैसे पहले थी वैसे अभी भी है, 30 years का अपर age का limit है GRF में, और SC, ST, PWD, OBC और Wimels के लिए 5 years का relaxation है, मने 35 years तर आप firm को fill up कर सकते हैं, तो age limit में कोई भी changes नहीं है, और net का, यानि कि जो UDC net, यानि कि assistant professor का जब आप option choose करते हैं, उसके लिए तो कोई अपर age limit पहले कोई course कर रहे हैं, चार साल का, फिर चौह आप B.T.E. कर रहे हो, या आप भी फार्मा करें, कोई भी integrated course अगर आप कर रहे हो, या B.A. B.C.O.M. कर रहे हो, कोई भी अगर आप 4 साल का integrated course कर रहे हैं, तो ऐसी situation में, अगर आप last semester में है, final semester में है, तो आपको यहाँ पे directly इस कर रहे हैं, कि आप UGC NET का form fill up कर सकते हैं, शर्ट सर्फ इतनी है, कि आपका 75% होना चाहिए, अगर आप general category से belong करते हैं, तो अगर आप SC, ST, OBC है, तो ऐसी situation में 70% होना चाहिए, aggregate, overall होना चाहिए, ऐसना नहीं कि first year में, second year में नहीं, चार के चारो साल को मिला का, कि final जो students, जिन्होंने master's complete कर दिया है, या जो pursue कर रहे हैं, उनके लिए same process है, same pro farma है, आपके 50% और 55% वाला ही, यहाँ पे percentage रखा गया है, एक चीज़ और, क्योंकि यहाँ पे changes क्यों किया गया है, मतलब अब अंदक graduate course के लिए, यह सुविधा क्यों दी गई हुई है, वो इसले क् राश्टर सेक्षा नहीं थी, 2020 के बाद higher education में बहुत सारे positive changes हम सभी को देखने को मिल रहा है, और अभी हाल फिलहाल में, UDC ने integrated teacher education program, ITEP, यह start किया है, बेड को replace करके, जो आप पहले बेड दो साल का करते थे, फिर बापने बेड को एक साल का किया गया, और बेड अगर एक स education program, 4 साल का, आप education course कर सकते हैं, just after completion of your 12th, 12th pass out करने के बाद में, और जिसने भी इस ITEP program को complete कर लिया है, वो directly कहने कहीं eligible हो चाता है, UDC NET का भी examination देने के लिए, directly PhD करने के लिए भी, तो अब UDC बहुत साथा education sector में, और higher education sector में, smoothly, अच्छी तरीके से एक बदलाव आना चाती और इस reason से इन्होंने 4 साल integrated course करने वाले students को भी opportunity दी है, कि आप directly, अब आपको 2 साल का master's करने के requirement नहीं, आप net case score के basis पे ही, आप directly PhD में involvement ले सकते हैं, हाँ, आप assistant professor नहीं बन पाएंगे, आपको JRF बिलकुल मिलेगा, PhD करने के लिए, PhD में आप admission ले सकते हैं, but, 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 आपको assistant professor भणने के लिए, definitely master's करना ही होगा, और अपनी PhD कंप्रीट करना ही होगी, तो यह एक चीज है, जिसमें कोई भी challenges यहाँ पर देखने को नहीं मिल रहा है, और इस बार आप सभी का examination है, वो offline mode में, CBT mode में नहीं होगा, offline mode में ही होगा, और offline mode में करने की पीछे ज़े सबसे ब तो इनके भी examination अगले ही महिने में स्टार्ट होने वाले है, 13 April से इनके भी forms fill up स्टार्ट होगा है, 30 April तक इनके भी forms fill up होगे, और 187, 178 cities में इनके examination होगे, और 13 अलग-लग mediums में होगे, और examination ही CBT mode में ही करने वाले है, तो बहुत difficult हो जाएगा, यह examination को कराना और UGC net के भी examination को करना इस कारण से, इस रीजन से, इस बार जो आपका UGC net का examination है, वो offline mode में कर दिया गया, हमें बिलकुल नहीं कह सकते हैं कि next आपका जो December वाला cycle है, उसमें भी offline mode में होगा या नहीं, हमें नहीं बता, offline mode के बहुत सारे positivity भी है, और कुछ negative side भी है, दोनों के बारे में हम next video में discussion कर लेंगे, आपको ये कैसा decision लगा, UGC का जरूर से बताएगा, और higher education में भी बहुत सारे changes आने वाले हैं, 4 साल का आप जो integrate course कर रहे हैं, ITEP के थूँ, आप directly उसको करने के बार PhD कर सकते हैं, net का form फिलब कर सकते हैं, मैं फिर से आप लोगों को एक चीज रिमाइन कर इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, hopefully आप सभी को वीडियो informative लगी होगी, अगर हाँ, तो जाते जाते लाइक करके जाएगा, चैनल पे नए हैं, तो सब्स्ट्राइब कर लीजेगा, और अपने फ्रेंज के साथ आपने शेयर भी कर दीजेगा, 9 पेम पे हमारी classes होती है, free of course, इसी platform पे, आज भी 9 बजे मारी sessions है, आप join कर सकते हैं, important questions हम practice करने वाले हैं, wish you all the very best and get success.